आप सभी का हमारे इस Gyan Deep चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज फिर मैं एक नए सब्जेक्ट के ऊपर एक वीडियो जो है लेके आया हूँ, जिसके जरिए आप जो है ऑनलाइन फॉर्म में जो Photo होते हैं, जो signature होते हैं, किस तरह जो है resize करके जो दिए गए साइज, गवर्नमेंट द्वारा दिए गए साइज में किस तरह उसे कन्वर्ट किया जाता है, हम लोग इस वीडियो में उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। हमारा जो सब्जेक्ट है आज का, ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए Photo, signature और डॉक्यूमेंट को सिर्फ मात्र दो मिनट में resize कैसे किया जाता है, हम लोग इस वीडियो के माध्यम से, इस ट्यूटोरियल के माध्यम से हम लोग जो है आज सीखने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे आप जो है सब्सक्राइब कर दीजिए और सामने जो बेल आइकन है, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि आपको इसी तरह यूज़फुल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और घर बैठे आपको जो है इसका फ़ायदा मिलता रहे। चलिए दोस्तों, हम लोग जो है इसे स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो मैं आपका डाउट जो है क्लियर कर दूंगा। चलिए लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों, हम लोग को अगर अपना कोई भी डॉक्यूमेंट अगर आपको resize करना है तो resize करने के लिए आपको अपने गूगल क्रोम के ब्राउज़र में जाना है। चलिए मैं यहाँ से अपना जो है गूगल क्रोम ब्राउज़र जो है ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको डालना है resize, resize image. Resize image डालने के बाद जो पहला आपका ऑप्शन है resize image dot net, यहाँ पर आपको इस जो है ब्राउज़र को ओपन करना, इस साइट को जो है आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद जो पहला ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है अपलोड एन इमेज, यहाँ पर आपको अपना जो पिक्चर है, अपना जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करना है। यहाँ पर पहला जो आधार कार्ड है, इस आधार कार्ड को मैं यहाँ पर जो है अपलोड कर लेता हूँ मैं। तो यहाँ से आपको मात्र जो है दो तीन सेकेंड लगेंगे अपलोड होने के लिए। तो यहाँ पर देखो हमारा जो यहाँ पर आधार कार्ड जो है अपलोड हो गया है।
उसके बाद चौथे हमें प्रश्न जा, चौथे जो है पॉइंट में जाना, resize your image. यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट का resize image कितनी साइज चाहिए हमें वो डालना होता है। मोस्टली सभी गवर्नमेंट साइट पर हंड्रेड, हंड्रेड जो है केबी का जो है वहाँ पर डॉक्यूमेंट का जो है साइज मांगते हैं। तो हमें जो है हंड्रेड केबी में किस तरह करना है हम उसकी जानकारी जो है अभी लेंगे। पहले हम जान लेते हैं इसका साइज क्या है। जो लास्ट में आपको ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है resize image, इसे हम सिलेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो हमारा ओल्ड इमेज साइज है वो one one four three point two K B का है और जो हमने अपलोड करने बाद यह twenty seven two seventy one point five K B को जो है वो उसमें कन्वर्ट कर दिया है। लेकिन हमें हंड्रेड के बी में इसे कन्वर्ट करना है। तो हमें कन्वर्ट करने के लिए हमें जो है फोर्थ ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर हमारा जो ये रेशियो दिया है इस रेशियो को हमें कम करना है। तो हमें हंड्रेड के बी करने के लिए कम से कम हमें जो है यहाँ पर उसे 500 के रेंज में हमें जो है उसका रेशियो करना होगा। तो यहाँ पर मैं एक्स जो है 530 में डाल देता हूँ मैं। आप इससे कम ज़्यादा करके आप बार-बार इसे चेक कर सकते हो। चलिए मैं एक चेकिंग के लिए मैं बता देता हूँ। मैं फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर जो है 700 डाल देता हूँ। मैं 700 डालने के बाद मैं यहाँ पर resize करूँगा। मैं resize करने के बाद यहाँ पर न्यू इमेज बता रहा है one forty four point one K B, लेकिन हमें जो है 100 चाहिए। तो 100 के लिए जो है मैंने ऑलरेडी मैंने जो है यहाँ पर साइज ले लिया हूँ। तो यहाँ पर 3530 जो ये साइज लगेगा। ये साइज को मैं resize, resize करूँगा मैं, तो ये जो है 92.2 के बी जो है आ रहा है। तो हमें 100 के बी के अंदर रखना है, तो नाइन्टी, नाइन्टी टू के बी जो है इसके लिए इनफ है। ये होने के बाद आपको जस्ट यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ये जो आधार कार्ड है, ये आधार कार्ड आपके डाउनलोड जो है साइट में जो है वहाँ पर सेव हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हमारा जो है आधार कार्ड का जो है साइज resize हो गया है। अब मैं करूँगा अपने Photo का resize. तो यहाँ पर जो है मैं Photo ले लेता हूँ, मैं Photo ओपन कर लेता हूँ। मैं ओपन करने बाद आपको दो सेकंड वेट करना है, Photo जो है अपलोड हो जाएगा। तो देखिए Photo अपलोड हो गया है। अब Photo का जो है सेम प्रोसीजर, प्रोसीजर सेम रहेगा। तो यहाँ पर जो है हम एक्चुअली इसका साइज़ जो है देख लेते हैं। तो इसका एक्चुअल साइज़ जो है 50.9 के बी है। तो fifteen, fifty point nine K B और मोस्टली जब भी हम फॉर्म अपलोड करते हैं वहाँ पर कम से कम फिफ्टी के बी, फिफ्टी के बी का जो है Photo के साइज़ का रिक्वायरमेंट होता है, रिक्वायर होता है, रिक्वायर होता है।
तो हमें जो है उसके ही जो है 50 के रेंज में ही हमें इसको रखना है। तो यहाँ पर 588 है, मैं 588 कर करके मैं यहाँ पर 540 कर देता हूँ मैं, ठीक है। उसके बाद मैं इसे resize करता हूँ मैं, resize, फिर चेक करेंगे फिर इसकी साइज़ कितना होती है। तो यहाँ पर जो है न्यू इमेज साइज जो है वो बता रहा है one nine nine point five K B, तो ये काफ़ी ज़्यादा है, हमें 50 जो है के बी करना है तो हमें बहुत कम करना होगा। तो Photo को कम करने के लिए कम से कम जो है आपको इसका आधा जाना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर two one zero two ten जो है डाल देता हूँ मैं। टू टेन डालने के बाद मैं इसको दोबारा resize कर लूँगा मैं। Resize करने के बाद न्यू इमेज साइज 45.2 के बी, 45 आ गया है, मतलब 50 के जो है अंदर है। तो ये Photo जो है हमारे फॉर्म पर अपलोड होने के लिए तैयार हो गया है। तो मैं इसे भी जो है मैं डाउनलोड कर लूँगा मैं। और ये जो है डाउनलोड जो है हमारा हो गया है। अब मैं इसे जस्ट में कट कर दूंगा मैं। अब हमारा जो आधार कार्ड हो गया, हमारा Photo हो गया है। अब मैं जो है अपने signature का जो है मैं इसे resize कर लूँगा मैं। Signature के लिए फिर प्रोसीजर सेम रहेगा, हमें दो सेकंड जो इंतज़ार कर लेना है। इंतज़ार मैंने कर लिया, Photo signature हमारा जो है अपलोड हो गया है। अब इसका हम जो एक्चुअल जो है साइज़ देख, देख लेते हैं कितना इसका एक्चुअल, इसका जो है 83.3 के बी है, लेकिन अपलोड करने के बाद इसका न्यू इमेज साइज़ जो है 153 कुछ के बी हो गया है। तो अब आपको पता है Photo जब भी हम अपलोड करते हैं तो उसके लिए कम से कम 20 के बी signature का जो है रिक्वायर्ड होता है। 20 के बी जो है Photo signature का जो है signature साइज होना चाहिए। तो 20 के बी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है काफ़ी कम करना पड़ेगा। तो चलिए मैं जो है इसका कम से कम जो है मैं और 280 लगभग मैं डाल देता हूँ मैं, और चेक करता हूँ क्या ये 20 के बी के अंदर आ गया है। तो यहाँ पर मैं resize करता हूँ मैं, resize करने के बाद हाँ ये 20 के बी जो है ये आ गया है। तो आप अगर नहीं आता है तो इसे कम ज़्यादा करके आप जो है इसको रेशियो को जो है कम ज़्यादा करके आप बार बार resize करेंगे तो ये आपका जो है उसके जि-, जितना आपको के बी चाहिए उस के बी के अनुसार आप जो है इसको resize कर सकते हो। तो यहाँ पर 20 के बी हमारा हो गया है, इसे भी मैं जो है डाउनलोड कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए मेरा भी जो है ये signature जो है डाउनलोड हो गया है और ये 20 के बी का हो गया है। चलिए चेक कर लेते हैं क्या हुआ है कि नहीं हुआ है। मैं जो है अपने डाउनलोड जो है ऑप्शन में जाता हूँ मैं।
अब यहाँ पर जो है मैं चेक करता हूँ, मैं मेरा Photo जो है फोर पॉइंट, मैं यहाँ पर जो है प्रॉपर्टी में जाता हूँ, चेक कर लेता हूँ। Photo का जो है साइज है ये forty five point one K B है, मुझे पाँच सौ के बी तक चाहिए था। और ये आधार कार्ड है, आधार कार्ड चेक कर लेता हूँ मैं, इसका ninety two point one K B, सौ के बी के अंदर होना चाहिए, तो ये भी सही है। उसके बाद मैं signature चेक कर लेता हूँ मैं, तो यहाँ पर प्रॉपर्टी signature चेक कर लेता हूँ मैं, तो ट्वेंटी के बी। तो इस तरह जो है आप अपने Photo का जो है resize जो है इजीली जो है आप चेक कर सकते हो। आप इजीली जो है दो मिनट में, सिर्फ मात्र दो मिनट में अपने Photo, signature और जो भी आपके डॉक्यूमेंट है वो इजीली इसी जो है वेबसाइट पे जा कर के आसानी से जितने भी आपको उसकी साइज का जो है रिक्वायरमेंट होगा, रिक्वायर्ड होगा, उत, उतने ही साइज में आप उसे जो है कन्वर्ट इजीली कर सकते हो। आशा करता हूँ कि आपको जो है कुछ नया चीज़ सीखने को मिला होगा और आप अभी आप जो है अपने यूज़फुल के अनुसार जब भी आप कोई भी गवर्नमेंट में जो है आप अपना Photo या जो है signature या डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे तो आप जो है इस वेबसाइट द्वारा अपने Photo को जो है resize आप इजीली कर सकते हो। तो अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए जो है विषय के साथ और नए जानकारी के साथ, ताकि आपको जो इसी तरह बेहतरीन जानकारी आपको हमारे वीडियो के माध्यम से मिलता रहे। दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और सामने जो बेल आइकन है उसको जो है प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि इसी तरह का आपका आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन घर बैठे मिलते रहे। अभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.